सो गाइस, आज जो मैं इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ वो बात तुम्हें टफ तो ज़रूर लगेगी, बुरी भी लगेगी, बट ये बात पूरी तरह से सही है कि आज जो मैं इस वीडियो में बताऊंगा ये चीज़ अगर तुम लोग नहीं कर रहे हो, मुझे पता है पिछले दो साल से नहीं कर रहे हो क्योंकि स्कूल नहीं जा रहे कोविड के लिए, तो वो बच्चे ज़रूर फेल हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसा मत सोचना कि मैं चाहता हूँ फेल हो, मैं हमेशा चाहता हूँ कि तुम सारे बच्चों का फ्यूचर बहुत अच्छा हो, बहुत अच्छे मार्क्स गेन करो और एक बहुत अच्छी पोजीशन पे पहुंचो। बट स्टिल ये प्रॉब्लम मैंने कई सारे स्टूडेंट्स में देखी है, कई सारे स्टूडेंट्स से मैंने बात की है, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स से भी बात की जिनके प्री बोर्ड्स चल रहे हैं या चल चुके हैं, खत्म हो चुके हैं, उन्होंने भी सेम प्रॉब्लम मुझे बताई कि सर ये प्रॉब्लम मैं फील कर रहा हूँ, और तब जाकर मैंने उस पर सोचा, समझा और फिर मुझे पता चला कि ये जो प्रॉब्लम है इसका पूरा पूरा का पूरा जो आउटपुट है वो सिर्फ और सिर्फ यही है कि तुमने कोविड में वो चीज़ नहीं की क्योंकि तुम स्कूल नहीं गए। वो इकलौती ऐसी चीज़ क्या है जो तुमने कोविड में नहीं की स्कूल ना जाकर? गाइस, राइटिंग, तुमने आंसर राइटिंग नहीं की। और यही वजह है जो बच्चे आंसर राइटिंग नहीं कर रहे हैं पूरी तरह से प्रॉपरली, हर क्वेश्चंस को राइट करके प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, लर्न बहुत अच्छे से कर लिया सर, राइट करने में हालत खराब हो जाएगी। क्यों? क्योंकि पेपर में टाइम लिमिटेड होता है, तो मैं अपनी राइटिंग को फास्ट करना पड़ेगा, उतना ही फास्ट जितनी दो साल पहले थी। याद करो जब तुम्हारे वो रावलपिंडी एक्सप्रेस वाले टीचर जो फटाक फटाक बोलते थे और तुम उनके साथ लिखते रहते थे, वो स्पीड है क्या अभी? नहीं ना, कुछ बच्चों की होगी, डेफिनेटली होगी, बट वही बच्चे क्या सिर्फ पास होना चाहते हैं, बाकी के बच्चे अच्छे मार्क्स गेन नहीं करना चाहते। तो गाइस सारे बच्चों की जो राइटिंग प्रैक्टिस है ना वो सही करने का सिर्फ एक तरीका है जो मैं आज बताने वाला हूं। और याद रखना, तो ये बच्चे फेल हो जाएंगे, ये वही बच्चे हैं जो आज के इस वीडियो में जो मैं बताऊंगा कि राइटिंग प्रैक्टिस कैसे करनी है, या जिन्होंने अभी तक अपनी राइटिंग स्किल्स को इंप्रूव नहीं किया है, फास्ट एंड करेक्ट लिखने की स्किल्स को कैसे करना है वो मैं आज के इस वीडियो में तुम्हें बताने वाला हूं। तो सबसे पहले मैं तुम्हें ये बता दूं कि एग्जैक्टली अच्छी राइटिंग के लिए सबसे जरूरी चीज क्या होती है। तो अच्छी राइटिंग के लिए सबसे जरूरी चीज जो होती है स्टूडेंट्स वो होती है अच्छी लर्निंग, है ना। तुम्हारे पास कुछ स्टडी नोट्स होंगे, मैं किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। स्टडी नोट्स होंगे, इन स्टडी नोट्स को प्रॉपरली लर्न करना सीखो, ठीक है। कुछ बच्चे कहेंगे सर आप तो रट्टा मारने की बात कर रहे हैं। बेटा रट्टा मारने और लर्न करने में माइनर सा डिफरेंस होता है, एक में आप समझते हो और एक में नहीं समझते। तो मैं लर्न करने की बात कर रहा हूं, समझ कर लर्न करो, ठीक है। लर्न कर लिया एंड now उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखो, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस को देखो। अब जब तुमने क्वेश्चंस भी देख लिए तो इन क्वेश्चंस के आंसर को कैसे अरेंज करना है, यानी इसके आंसर राइट करना सीखना है।
आंसर राइट करना सीखना है कि इन क्वेश्चंस का आंसर आप कैसे बहुत अच्छे से लिख सकते हो। और जिस बच्चे ने ये पूरा कॉन्सेप्ट फॉलो कर लिया, learn write, learn write concept जिसने भी लर्न समझ लिया अच्छे से और करना शुरू कर दिया, उस बच्चे के तो 95% से प्लस आने से कोई रोक ही नहीं सकता। उन सारे बच्चों के 95 से ज्यादा आने वाले बच्चों, और ये मेरा प्रॉमिस है, देख लेना जरूर आएंगे, क्योंकि मुझे पता है तुम सारे बच्चों ने कोविड टाइम पे 2 साल से बहुत कम लिखने की प्रैक्टिस की है, क्योंकि हमारी क्लासेस ऑनलाइन चल रही हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है तुम्हारी सेफ्टी के लिए, और मैं परस्यू करूंगा कि आगे भी लाइव क्लासेस ही लेते रहना, ठीक है। राइटिंग प्रैक्टिस कम हुई, तुमने असाइनमेंट्स कम सॉल्व किए, होमवर्क कम किए, थोड़ा बहुत हर जगह तो कम किया है तुमने। यही प्रॉब्लम है जिससे तुम्हारी राइटिंग स्किल्स जो फास्ट थी वो अब थोड़ी ना थोड़ी उस कंपैरिजन में देखो तो स्लो हो चुकी है, है ना। तो वो स्लो होने का रीजन यही है। और स्लो होने का हम फास्ट कैसे कर सकते हैं? ऐसा कर से, ऐसा करके तुम्हारी जो राइटिंग है वो पूरी तरह से क्या हो जाएगी, फास्ट हो जाएगी, और फिर तुम्हें अपने एग्जाम में 95 से ज़्यादा मार्क्स गेन कर पाओगे बच्चों। और खासकर मैं तुम्हें इसका जीता जाता एग्जाम्पल देता हूं कि कैसे तुम इन चीज़ों को समझ भी सकते हो कि सर जो कह रहे हैं वो पूरी तरह से सही कह रहे हैं। तो इसका सीधा साधा एग्जाम्पल मैं एक सब्जेक्ट से लेता हूं तुम्हें, और वो सब्जेक्ट का नाम है बच्चों हिंदी। यस, उस सब्जेक्ट का नाम क्या है? हिंदी। हिंदी में मैंने अक्सर बच्चों से देखा है कि वो बच्चे कहते हैं सर मेरा पेपर छूट गया था। क्यों छूट गया था? क्योंकि तुमने हिंदी राइटिंग प्रैक्टिस क्या की, बहुत कम की पूरे साल। साइंस इंग्लिश में लिखते हो, एसएसटी इंग्लिश में लिखते हो, इंग्लिश लिटरेचर इंग्लिश में लिखते हो, मैथ्स में भी इंग्लिश लिखते हो, बट हिंदी तो एक ही सब्जेक्ट में लिखते हो ना, सिर्फ हिंदी में। इसी वजह से हिंदी की प्रैक्टिस कम हुई। इसी वजह से बच्चों के हिंदी में जो मार्क्स हैं वो कंपेरेटिवली अदर सब्जेक्ट्स के थोड़े से कम हो जाते हैं due to practice of writing. तो बच्चों एक काम करना है, इस पूरे term 2 को बिल्कुल बिंदास तरीके से सॉल्व करने के लिए सब्जेक्टिव आंसर्स लिखने हैं तो कहीं ना कहीं राइटिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छी करनी पड़ेगी बच्चों। यस, और ये फैक्ट है, तुम लोगों को भी पता ही होगा। तो I hope आज का ये सेशन तुम लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। जस्ट एक स्मॉल टिप्स थी, स्मॉल स्टडी टिप्स थी, जो कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, और मैं ऐसी ही वीडियो हमेशा लेकर आता हूँ जो स्मॉल होती है बट बहुत इफेक्टिव टिप्स होती है। तो मेक श्योर राइटिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कर लो, और जिन बच्चों को मुझे पर्सनली इंस्टाग्राम पे फॉलो करना है वो मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। And my Instagram is S U R Y A zero three one five, that's my Instagram. यहाँ पर तुम मुझे डीएम भी कर सकते हो। थोड़ा लेट होगा बट रिप्लाई जरूर आएगा, I promise बच्चों। कोई भी प्रॉब्लम हो, स्टडी से रिलेटेड हो, कुछ पर्सनल प्रॉब्लम हो, definitely you can share with me. Okay बच्चों, सो I hope ये सेशन तुम्हें बहुत अच्छा लगा होगा। मेक श्योर वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, ताकि उन्हें भी पता चले कि एग्जैक्टली term 2 में अच्छे मार्क्स गेन करने के लिए अभी क्या कमी रह गई है बच्चों।
तो फॉलो करो, राइटिंग प्रैक्टिस बहुत अच्छी कर लो। So I am Surya Prakash right now signing off. Keep watching Infallible Study because we are committed to excellence in education. Take care, bye bye. और आज के इस वीडियो को लाइक एम रखता हूँ हंड्रेड लाइक्स का, तो मेक श्योर लाइक कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना। Good luck.